क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन क्या कहता है, देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है जो कहेगा Madhu studying in class three, Madhu एक बच्ची है जो कक्षा तीन में पढ़ती है, आइडेंटिफाइज रोज एंड तुलसी, यानी जो गुलाब है और तुलसी के प्लांट्स हैं उनको पहचान लेती है। Planted, planted at his home, अच्छा ये तो लड़का है भाई, ठीक है, मतलब बच्चा है Madhu. Which of the following processes are involve in the identification of plants. अब ये प्रोसेसेस, अब ये ऐसे क्वेश्चन है, अब ये PEDAGOGY शुरू हो गई है। तो PEDAGOGY जो है आपकी, इसमें प्रोसेस स्किल्स होती हैं, ऑब्जर्वेशन हो गया आपका, इन-, इन्फर करना हो गया, यानी कंक्लूजन निकालना, इसके अलावा प्रिडिक्टिंग हो गया, क्लासिफिकेशन हो गया, ये सारी। तो processes are involve in the identification of plants. तो बच्चे ने किस किस प्रोसेस का यूज किया है, कौन सी प्रोसेस स्किल्स का यूज किया है, प्रोसेस स्किल्स जिससे बच्चे का थिंकिंग प्रोसेस पे प्रभाव पड़े और वो ईवीएस में या एनवायरनमेंट के प्रति थोड़ा सा और बेहतर हो सके। ऑब्जर्वेशन बिल्कुल लगी होगी भाई, तुलसी और रोज पहचानोगे कैसे, अगर ऑब्जर्व ही नहीं किया होता तो बिना ऑब्जर्व किए, अगर आपने मुझे कभी देखा ही नहीं आप कैसे पहचानोगे। तो बच्चे ने ऑब्जर्व किया है, अवलोकन किया है अपने आसपास। प्रिडिक्शन यहाँ कोई अनुमान नहीं लगाया गया क्योंकि वो आइडेंटिफाई कर पा रहा है सीधा सीधा, उसने ये कहा ये ये हो सकता है। डिसीजन मेकिंग, डिसीजन मेकिंग में ऐसा नहीं है यहाँ पे कि कुछ पूछा हो कि बताओ कोई डिसीजन लेना हो उसको, चारों ऑप्शन सही हो नहीं सकते, दो ही होंगे। तो कंपैरिजन की जरूरत पड़ी है। अगर तुलसी और रोज में उसे डिफरेंस ही पता नहीं होता या बाकी पौधे जो उसके घर पे हो सकते हैं उनमें अंतर ही पता नहीं होता, कंपैरिजन ही, कंपैरिजन की स्किल ही उसके दिमाग में नहीं होती, प्रोसेस स्किल, तो वो पहचान ही नहीं पाता। तो ए और बी जो है सही है और ए और बी जो है वो हमारे ए ऑप्शन में ही है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देखिए फटाफट से। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन क्या कहता है भाई? क्वेश्चन नंबर सेवनटीन कहता है in the teaching learning of EVS, यानी एनवायरमेंटल स्टडीज की अब अगर हम बात कर रहे हैं, इसको पढ़ाने और पढ़ने में objective of conducting nature walk. Nature walk क्या होती है? किसी पार्क में वॉक करा दी, कोई भी ऐसी जगह जहां पे प्रकृति की सैर के लिए लेके गए हैं आप बच्चे को, कोई जंगल सफारी हो सकती है, मतलब कोई खतरनाक जगह नहीं, बट जहां पर कोई कह रहा है कंपेयर कहाँ कर रहा है, बिना कंपैरिजन के कैसे पहचान पाएगा तुलसी और रोज? अगर अंतर नहीं पता होगा तो कंपैरिजन का स्किल अगर यूज नहीं किया होगा तो फिर तो रोज भी वैसा ही है जैसी तुलसी है, तो कंपैरिजन का स्किल यूज हुआ है ना, समझ पा रहे हो बात को? तो अगर हम बात करें in the teaching learning of EVS objective of conducting nature walk, यानी आप बच्चे को प्रकृति में एक चक्कर लगवा करके आए हैं, वॉक करा रहे हैं किसी पार्क में, कोई और इकोलॉजिकल पार्क हो सकता है, कुछ और, मतलब जहां पे भी नेचर है वहां पे आप उसको सैर कराने लेकर के गए हैं, इसका उद्देश्य क्या होगा? पहला ऑप्शन है to highlight flora and fauna and develop emotional bonding with nature, यानी फ्लोरा एंड फौना को आप हाईलाइट करना चाह रहे हैं, वनस्पति जगत एवं प्राणी जगत पर विशेष बल देना, कहीं आप हो सकता है आ, किसी जू में भी ले जा सकते हैं इसके लिए। टू कंडक्ट, हाँ जिम कॉर्बेट ले जा सकते हैं। To conduct a virtual tour of nature, virtual थोड़ी हुआ ये, वर्चुअल तो ये हुआ कि आपने इंटरनेट पे वीडियो दिखा दी, ये तो रियल है। To walk in a park and ensure fitness of learners, यहाँ फिटनेस होगा मुख्य ऑब्जेक्टिव, वो फिजिकल एजुकेशन वाले टीचर भी करा सकते हैं भाई, ये सेकेंडरी हो सकता है, बट मेन मुख्य उद्देश्य क्या होगा ईवीएस के टीचर के लिए? To engage learners in gardening and develop a kitchen garden, कुछ भी मतलब बच्चे गार्डनिंग में जो है इन्वॉल्व हो जाएं और, अ, उनको गार्डनिंग की एक स्किल आ जाए। तो ये मुख्य उद्देश्य सबसे बेहतर ऑप्शन नहीं नजर आ रहा, गलत नहीं है बट सबसे बेहतर नहीं नजर आ रहा। सबसे बेहतर क्या है? To highlight flora and fauna and develop emotional bonding with nature, यानी बच्चा, तभी हम कहते हैं ना कि भाई एक प्लांट बच्चा घर पे ग्रो करे, अडॉप्ट कर ले, ताकि उसका ध्यान रखे, नेचर से वो कनेक्टेड महसूस करे, और फ्लोरा एंड फौना जो आसपास के जीव जंतु हैं, जो पेड़ पौधे हैं, फ्लोरा है, वो सब बेसिकली उनसे अवेयर हो पाए, उनसे सेंसिटिव महसूस कर पाए और इमोशनल बॉन्डिंग हो जाए, फिर उसका नेचर के प्रति प्यार बढ़ेगा ऐसे केस में। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है भाई? क्वेश्चन नंबर है 18। Rezi says that she can not become a truck driver like her father. Rezi एक बच्ची है जो कहती है कि वो अपने पिताजी की तरह ट्रक ड्राइवर नहीं बन सकती। She has to look after household and children like her mother. उसको अपनी माताजी की तरह घर के कामकाज देखने हैं और अपने बच्चों को संभालना है, ये उसके दिमाग में बैठ गया है। Which of the following method will be most useful to address this gender related concept in class? आपको इस लिंग संबंधित जो समस्या है इसको कैसे एड्रेस करेंगे आप क्लास में? रेजी कहती है कि वह अपने पिता की तरह ट्रक ड्राइवर नहीं बन सकती, उसे अपनी माँ की तरह घर बार संभालना है और बच्चों की देखभाल करनी है। अब कई लोग कहेंगे बच्चों की देखभाल करने में और घर संभालने में क्या समस्या है? कोई समस्या नहीं है, बट वो ट्रक ड्राइवर नहीं बन सकती या बाहर के काम नहीं कर सकती, इसमें भी समस्या है, इसी में समस्या है मुख्य जो है यहाँ पे, है ना, क्योंकि हम जेंडर स्टीरियोटाइप कर दिया हमने बच्चे को कि तुम्हारा काम तो यही है क्योंकि तुम लड़की हो, तुम्हारा भाई बाहर के काम करेगा। तो ये प्रॉब्लम जो है ये जेंडर से रिलेटेड कैसे ठीक करें इसको या क्या इस पे करना चाहिए? रोल प्ले करा दें, मूवी दिखा दें, प्ले करा दें, चारों करा सकते हैं, चारों उत्तर सही है। लेकिन सबसे बेस्ट क्या होगा? ग्रुप डिस्कशन। आपको परिचर्चा करानी है, समूह चर्चा करानी है ग्रुप्स में, जिन बच्चों की कुछ बच्चे होंगे जिनकी माएँ जो है वो बाहर काम करती होंगे, जिनके पिताजी हो सकता है घर में रहते हो एक आध के, या कोई और चर्चा हो सकती है, तो चर्चा बैठ करके की जाए कि ऐसा क्यों वो सोच रही है, तो बैठ के ग्रुप डिस्कशन हो, टीचर भी इन्वॉल्व हो जहां जरूरत हो। बाद में आप कोई रोल प्ले करा दीजिए, मूवी दिखा दीजिए, प्ले करा दीजिए, वो बाद की बात है। इन सब में बेहतर जो है, क्योंकि बच्चों के विचार अभिव्यक्त तो हो, पहले पता तो चले उनके दिमाग में क्या चल रहा है और आप डिस्कस करेंगे। तो डिस्कशन, डिबेट, ये सबसे बेहतर तरीका है रोल प्ले, जेंडर, अ, स्टीरियोटाइप को केटर करने का, वो एड्रेस करने का अगर मैं कहूँ तो। A option is the right answer, group discussion. Question number 19 देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 19 देखिएगा क्या कहता है क्वेश्चन नंबर 19।
While teaching EVS to primary school children, you happen to come across certain children who live in single parent families. What would be your response to such a situation? यानी जब आप प्राथमिक विद्यालय को पढ़ा रहे हैं, प्राथमिक विद्यालय में बच्चों को पर्यावरण अध्ययन पढ़ा रहे हैं और आप देख रहे हैं कि आपने पाया कि कुछ बच्चे हैं जो एकल अभिभावक परिवारों में रहते हैं, यानी सिंगल पेरेंट हाउसेज में रहते हैं, जहां उनके फादर या मदर में से कोई एक पेरेंट नहीं है उनके साथ, बिकॉज ऑफ डेथ हो सकता है, बिकॉज ऑफ सेपरेशन हो सकता है, बिकॉज ऑफ डिवोर्स हो सकता है। अब सेपरेशन और डिवोर्स सेम बात होते हैं, ये मत कहिएगा, ठीक है, तो अलग होते हैं। तो ये मतलब होता है थोड़ा सा डिफरेंस। तो बताइए फटाफट से क्या, या कोई और रीजन हो सकता है भाई, इवन पेरेंट हो सकते हैं कि कहीं जॉब भी करते हो तो बहुत रेयर कभी मिलते हो, तो वो भी एक तरह से, क्योंकि बच्चे को दोनों पेरेंट्स की आवश्यकता है जनरली। तो, तो अगर हम देखें इस सिचुएशन में आप क्या करेंगे, कैसा रिस्पॉन्स होगा, इग्नोर कर देंगे। तो इग्नोर करना कभी भी किसी समस्या का समाधान नहीं है। Sympathize with these children and ask them to explain the term family. Sympathize मतलब क्या, बेचारा मान रहे हैं आप बच्चे को, सिंपैथाइज नहीं करना होता, एम्पैथाइज करना होता है। हाईलाइट समानुभूति, सहानुभूति नहीं, अरे बेचारा, समानुभूति है कि आप उसके पेन को फील कर पा रहे हैं, उसको ऊपर की तरफ एम्पावर कर पा रहे हैं। Highlight difficulties faced by children in such families and focus on the topic, यानी इसको ही हाईलाइट बना देंगे पूरी क्लास की, तो बच्चा और उसको अजीब सा महसूस होगा कि आपने उसको अलग थलग लेबल कर दिया कहीं ना कहीं। सबसे बेहतर ऑप्शन है incorporate the context of such children and build a culture of empathy, यानी उनके संदर्भ को भी शामिल करेंगे क्लास में किसी ना किसी फॉर्म में, और उनको कनेक्ट करेंगे और साथ में एक कल्चर बनाएंगे क्लासरूम में कि बच्चे एक दूसरे के दर्द को या जो भी उनमें डिफरेंसेस हैं उसको एम्पैथाइज करें उसके साथ और समझ पाए एक दूसरे के कॉन्टेक्स्ट को। तो D option is the right answer. एक परिवार जैसा माहौल basically, healthy environment basically conducive. Question number twenty देखिए और समझते हैं क्या है कहानी। Rupal, a class 5 student, tells her teacher that when your younger sister cries, her grandmother says to her to stop crying, otherwise an old man sitting on the moon will take her away. What will you do if you are Rupal's teacher? यानी आप रूपल है कक्षा 5 की छात्रा, वह अपने शिक्षक को बताती है कि जब भी उसकी छोटी बहन रोती है तो उसकी दादी कहती है कि चुप हो जा, नहीं तो चांद पे बैठा बूढ़ा बाबा तेरे को लेके चला जाएगा। अब ये क्या है, ये एक इमेजिनरी स्टोरी हो गई अगर देखा जाए तो। लेकिन बच्चा इसको कैसे डील करे? अगर आप रूपल के टीचर हैं तो आप उसको क्या बताएंगे, क्या ये सच है? Talk to Rupal's grandmother and forbid her from saying so. Grandmother को बुलाएंगे, ऐसा कुछ नहीं बोलना, बस साइंटिफिक बातें बोला करो, ऐसा तो होता नहीं है, स्टोरीज भी तो कुछ महत्व रखती होंगी। Talk to Rupal and explain that her grandmother is lying, कह दो कि तुम्हारी ग्रैंड माँ जो है वो झूठी है। Explain to Rupal about the moon and show that no such old man is there. मतलब रूपल को कॉन्सेप्ट बता दिया मून का, और पांचवी क्लास में सारी दुनिया की समझ उसको हो गई, और अब वो समझ जाएगी कि ओल्ड मैन नहीं रहता वहां।
यंग मैन रहते हैं मून पे, मजाक कर रही हूँ। देखो इन सबसे ज्यादा प्रैक्टिकल जो ऑप्शन है वो डी है, ask Rupal to collect information and verify this fact. आपको बच्चे को एक्टिव रखना है, बता दिया पहले से पहले ही कुछ भी कह दिया, उससे अच्छा है कि बच्चे को मौका दीजिए एक्सप्लोर करने का, जिसमें बच्चा ज्यादा एक्टिव हो। तो आपने रूपल को कहा कि एक काम करो बेटा, इंफॉर्मेशन कलेक्ट करो और वेरीफाई करो कि ये फैक्ट किस हद तक सच है, इस तथ्य की जांच करो। इससे क्या होगा, क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप होगी बच्चे में, एक्सप्लोरेशन डिस्कवरी आएगा, है ना, खुद से सेल्फ लर्निंग का कॉन्सेप्ट आएगा, इंडिपेंडेंटली वो सीख पाएगा। तो D option is the right answer. Question number 21 देखिएगा और समझिएगा। क्वेश्चन नंबर 21 क्या कहता है, इन क्लास फर्स्ट, यानी कक्षा एक की बात हो रही है, as a teacher you are expected to familiarise learners with the senses. यानी आप क्या है, आपसे एक्सपेक्टेशन है कि आप एज अ टीचर बच्चों को फैमिलराइज करा रहे हैं एक टॉपिक से जो है सेंसेस, यानी उनकी ज्ञानेंद्रियां, टच, फील, सीइंग, हियरिंग, ये सब, ठीक है ना। इनसे आप क्या कराना है, फैमिलराइज, परिचित करा रहे हैं बच्चों को। कक्षा एक का बच्चा छोटा होता है, 6 साल का। शिक्षक के रूप में आपसे अपेक्षा है कि आप विद्यार्थियों को ज्ञानेंद्रियों से परिचित करवाएं। कैसे कराएंगे, कौन सा ऑप्शन बेस्ट लग रहा है आपको? पहला ऑप्शन है ask learners to read about the topic and come prepared for the class. कक्षा एक के बच्चे को कह रहे हैं पढ़ के आ जाना घर से, भाई सब पे थोड़ा ना ये बात लागू होगी। रूपल 5वीं कक्षा में थी तो वो इंटरनेट का भी इस्तेमाल कर सकती है, पढ़ भी सकती है किताब खोल करके, न्यूज़पेपर से भी देख सकती है, किसी से बात भी कर सकती है। कक्षा एक के बच्चे को आप कह रहे हैं पढ़ के आना इस टॉपिक को और बात करेंगे, है ना। देखिएगा तो ask learners to read about the topic and come prepared for the class, ये तो एकदम गलत बात हो जाएगी, कक्षा एक की बात हो रही है। Ask learners to write about senses in their own words, अभी तो सीखा नहीं है ठीक से लिखना पढ़ना भी। Use concrete material to depict the function of each sense, या use role play to transact the function of each sense. Concrete material, कौन सी उम्र है ये पियाजे के अकॉर्डिंग याद करो, 7 से 11 वर्ष, उसी में है ना लगभग। तो कॉन्क्रीट मटेरियल का जिसको वो टच और फील कर सके। अब आईज की पिक्चर हो सकती है, कोई मैप चार्ट हो सकता है, कोई, कोई थ्री डी मॉडल हो सकता है जिसमें अलग-अलग सेंसेस दिखाए हों, बुक्स में भी बने हुए होते हैं वो दिखा सकते हैं। तो कॉन्क्रीट मटेरियल को डेपिक्ट करने के लिए, सेंसेस को डेपिक्ट करने के लिए कॉन्क्रीट मटेरियल का इस्तेमाल करना है। प्रत्येक संवेदना का कार्य चित्रण करने के लिए मूर्त पदार्थ का उपयोग करेंगे, जिन चीजों को वो टच और फील करके देख सके सामने। कॉन्क्रीट मटेरियल ये भी हो सकता है कि आप दिखा रहे हैं कि ये आईज हैं, ये ईयर्स हैं, ये भी आप उसको दिखा रहे हैं वो एक्टिविटी करके जो उसके सामने है, जिसको वो टच फील कर सकती है, बजाय कि रोल प्ले पे चले जाएं डायरेक्ट, जब उसको डायरेक्टली दिखा सकते हैं आप, फैमिलराइज करा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 क्या कहता है, twenty second, which of the following statements is the most suitable explanation of the nature of EVS? Nature of EVS एक नंबर का टॉपिक है, इस पे PEDAGOGY की जो प्रीवियस वीडियोस हैं वो भी आप देख सकते हैं, उससे आपको हेल्प मिल जाएगी। Adjustment between human behaviour and ecosystem, ये है nature of EVS। Education from primary to secondary education, a lifelong continuous learning process about environment, understanding and information about environment.
तो हम ये कहेंगे कि भैया सिंपल बात है, जो नेचर ऑफ ईवीएस है, एनवायरमेंटल स्टडीज है, पर्यावरण अध्ययन का जो, जो की जो प्रकृति है, वो एक life long continuous learning process है। एनवायरमेंट के बारे में हम हमेशा सीखते रह सकते हैं। ये सब्जेक्ट हमें इस चीज के लिए इंस्पायर करता है। बाकी कोई भी इतना बेहतर या सटीक उत्तर हमें देखने में ही नहीं लग रहा, और आपको भी ये तो ईजी, मतलब कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जिनका आपको पता होता है कि यार इससे आसान और क्या ही होगा। क्वेश्चन नंबर 23 देखिए, क्लास 2 की बात हो रही है, कक्षा 2। एज एन ईवीएस टीचर, आप एक ईवीएस के टीचर हैं पर्यावरण अध्ययन की, you have to transact transport topic in theme travel to the students, thus you will. आपको पता है 6 थीम्स हैं आपके पूरे ईवीएस में, कौन सी? Family, food, water, shelter, travel, things we make and do, यही 6 थीम्स हैं आपके, पूरा ईवीएस का सिलेबस इसी पे बेस्ड है। अब आपको ट्रांसपोर्ट टॉपिक पढ़ाना है बच्चे को, उसको ट्रैवल थीम के अंदर, तो यात्रा थीम से परिवहन प्रकरण का संपादन करना है, इसलिए आप क्या करेंगे, ask students to read about it and make notes. कक्षा 2 के बच्चे हैं, ये काम उनको नहीं दिया जाएगा। Show them a computer presentation on importance of transport, चलो ठीक है। Use information and communication tools and draw con, अब इससे बेटर हो गया, क्योंकि सिर्फ प्रेजेंटेशन दिखाना ये बड़े लोगों के लिए, भाई आप कहीं एमबीए में पढ़ रहे हैं या 12वीं में है तब भी समझ में आता है, लेकिन इससे भी बेटर ऑप्शन हमारे पास सी ऑप्शन है, यूज इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन, यानी आईसीटी का इस्तेमाल करेंगे आप, and draw conclusions from their experiences. ICT क्या हो सकता है, कोई आपने स्लाइड चला दी, कोई, अ, मूवी दिखा सकते हैं, कुछ और इस तरह का दिखा सकते हैं जिसमें बच्चों को आपने गाड़ी को चलते हुए दिखा दिया, तो आईसीटी का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। Read newspaper articles to decipher uses of transport, नहीं, सूचना एवं संप्रेषण साधनों का उपयोग करके करेंगे और उनके अनुभवों से निष्कर्ष निकालेंगे कि जब वो कहीं जाते हैं तो कैसे जाते हैं, कार से जाते हैं, आज स्कूल आए हैं तो कैसे आए हैं। तो आईसीटी का इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी का यूज करते हैं, चाहे वो इंटरनेट का इस्तेमाल हो उसमें, चाहे वो पिक्चर्स का इस्तेमाल हो उसमें, चाहे वो कहीं और कोई और व्यक्ति बैठा हुआ है किसी देश में, उसको आप उसके बारे में कुछ चर्चा कर रहे हैं। C option. Question number 24, मतलब उसके अनुभवों के बारे में या बच्चे के खुद के अनुभवों को जोड़ रहे हैं। Question number 24, which of the following statements best exhibits the nature of EVS, यानी पर्यावरण अध्ययन की प्रकृति को सबसे बेहतर तरीके से कौन सा एक ऑप्शन क्लियरली बताता है। पहला ऑप्शन है EVS is not a separate subject in itself, यानी सी-, स-, कोई अलग से एक विषय नहीं है ईवीएस। क्यों नहीं है भाई? है ना, फर्स्ट सेकंड क्लास में नहीं है, थर्ड फोर्थ फिफ्थ में तो है। फर्स्ट सेकंड क्लास में तो लैंग्वेज और मैथ्स के थ्रू ही हम ईवीएस को पढ़ा देते हैं एनसीईआरटी में, अलग से एक टेक्स्ट बुक नहीं होती। क्वेश्चन, अ, ऑप्शन नंबर बी है EVS is preparation of science and social science subject of upper primary class. क्यों सिर्फ अपर प्राइमरी क्लास की प्रेपरेशन है? ये भी गलत। EVS is awareness and sensitivity about environment and environmental problems, यानी आप कितने जागरूक हैं अपने एनवायरमेंट के प्रति और कितने संवेदनशील हैं, इस चीज को दर्शाता है। पता चल रहा है रोड पे चल रहे हैं, कूड़ा फेंकते हुए जा रहे हैं। EVS is the efficiency of removing environmental problems, यानी पर्यावरण अध्ययन पर्यावरणीय समस्याओं को दूर करने की कुशलता है। यानी ईवीएस वो एफिशिएंसी है जिसमें आप एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स को दूर कर देते हैं, कितने एफिशिएंट हैं आप दूर करने में। ये एनवायरमेंटल लिस्ट नहीं है आप, ठीक है, ये एफिशिएंसी नहीं चेक की जाएगी, बट आप सेंसिटिव होंगे तो अपने आप ये चीज बढ़ जाएगी एफिशिएंसी जो है। तो EVS is awareness and sensitivity about environment and environmental problems. Environment में क्या समस्याएं होती हैं, एनवायरमेंट के प्रति संवेदनशील होना बच्चे का, उसके प्रति लगाव पैदा करना, ये ईवीएस का काम है। तो C option is the right answer. आगे बढ़ेंगे, बाकी चीजें अपने आप हो जाएंगी। सबसे पहली चीज है अवेयरनेस। अगर अवेयरनेस ही नहीं है कि आप जो ये कूड़ा फेंक रहे हैं ये कहाँ जा रहा होगा बीच रोड पे, तो वो ठीक भी नहीं होगी। क्वेश्चन नंबर 25 देखिए, which of the following activities are appropriate for transacting here comes a letter to the students of class third. कक्षा 3 के बच्चों के लिए चिट्ठी आई है, इस बात को समझाने का कौन सा तरीका है, कौन सा क्रियाकलाप जो है वो उपयुक्त है। पहला ऑप्शन है read chapter on communication and do related exercises, यानी कि कम्युनिकेशन पे एक चैप्टर पढ़ने को दे देंगे और कहेंगे एक्सरसाइज उसके पीछे जो क्वेश्चन है उनको सॉल्व कर लो। बच्चा उतना एक्टिव नहीं है बट देखते हैं। Ask students to collate information and then write in their own words, यानी सूचना को जोड़ें, कोलेट करें जो भी उनके पास सूचना है और अपने शब्दों में लिखें। Prepare students for the letter writing to their grandparents. Plan a visit to the local post office to experience the work of a postman. सबसे ज्यादा एक्टिव बच्चा कहाँ है? चारों ऑप्शन चूज नहीं कर सकते, गलत नहीं है चारों, लेकिन सबसे ज्यादा एक्टिव कम्युनिकेशन पे पढ़ेगा और फिर रिलेटेड एक्सरसाइज करेगा, वो भी कक्षा 3 का बच्चा। Ask students to collate information and then write in their own words, तो ये गलत बात हो गई, कक्षा 3 के लेवल की बात नहीं है ये कि वो खुद से कोई असाइनमेंट लिखे, बहुत ज्यादा पढ़ के आ जाए उस चीज पे। तो वो एक्टिव सबसे ज्यादा सी और डी में है अपनी एज के अनुसार कि लेटर राइटिंग प्रिपेयर करे वो अपने ग्रैंड पेरेंट्स को लिखना है, क्योंकि वो उसके अनुभव से जुड़ा है, रियल लाइफ से जुड़ा है। डी ऑप्शन है plan a visit to the local post office to experience the work of a postman. एक पोस्टमैन कैसे काम करता है, लेटर कैसे जाता है, इसके लिए एक विजिट प्लान कर सकते हैं हम, तो फील्ड विजिट हो जाएगी ये। आप एक आ, कहाँ पे पोस्ट ऑफिस में जा ले जाएंगे बच्चे को, तो उसमें उसको मजा भी आएगा। थर्ड क्लास का बच्चा है, 8-9 साल का, तो आंसर क्या है, सी और डी होना चाहिए, जो कि डी ऑप्शन में ही हमें, हमें गिवन है। क्वेश्चन नंबर 26 कहता है which of the following statements are true, यानी सच कौन से हैं, सही कौन से हैं, सत्य कौन से हैं in the context of EVS. तो चार स्टेटमेंट अगेन दिए हुए हैं, लेंदी बनाया हुआ है पेपर को देख रहे हैं आप। अगर प्रैक्टिस बहुत ज्यादा नहीं होगी तो इस तरह का पेपर सॉल्व करने में समस्या होगी, टाइम भी आपका चला जाएगा। Children are actively connected to the world around them, यानी बच्चे एक्टिवली कनेक्ट होते हैं, बच्चे अपने आसपास की दुनिया से सक्रिय रूप से जुड़ते हैं, बात सही है, ट्रू है एकदम। Children coming from different backgrounds have similar contextual experiences. भाई ये कौन सी बात हो गई कि अलग-अलग पृष्ठभूमि से आने वाले बच्चे समान संदर्भित अनुभव रखते हैं, मतलब अलग-अलग पृष्ठभूमि से आ रहे हैं, अलग दुनिया में रहते हैं, मतलब अलग भाषा बोली जाती है, अलग खाना खाते हैं, अलग एनवायरमेंट है और अनुभव सेम होंगे। ये कौन सी टेक्नोलॉजी है, हमको तो नहीं पता है, तो ये तो गलत हो गया। Diversity makes the teaching learning process challenging, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, टीचर के लिए कुछ चैलेंज नहीं है, डाइवर्सिटी तो मौका है। टीचर क्या है, सुपरमैन सुपर वुमेन, कोई चैलेंज नहीं है, ठीक। डाइवर्सिटी तो बल्कि इंटरेस्टिंग है कि विविधता होगी तो इंटरेस्टिंग बनेगी क्लास, अलग-अलग तरह के बच्चे आएंगे, अलग-अलग चीजें सीखेंगे, तो ये भी गलत हो गया। Diversity is an important resource in teaching learning process, यानी डाइवर्सिटी क्या है, अच्छा एक सेकंड एक सेकंड, तीन ऑप्शन दिए हुए हैं भाई हमारे पास, मैं यहाँ पे दो ही लेके चल रही थी, तो इतना खराब भी नहीं कहेंगे इसको, रुक जाओ अभी। Diversity is an important resource, ये बात तो सही है, ट्रू हो गया, ठीक है। अब हमारे पास तीन ऑप्शन चूज करने हैं हमको, और आप लोग क्या जवाब दे रहे हैं? बी ऑप्शन 44%, यानी आप कह रहे हैं ए सी डी। देखो बी तो कतई सही नहीं हो सकता कि children coming from different backgrounds have similar contextual experience, ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है ना। तो उस केस में ए सी डी के साथ ही जाएंगे। Diversity makes the teaching learning process challenging, diversity is an important resource in teaching learning. Challenging बना सकता है, पॉसिबिलिटी है इस चीज की, क्योंकि हमें इस ऑप्शन को छोड़ नहीं सकते। अगर दो ऑप्शन चूज करने होते तो छोड़ देते, क्योंकि हम चैलेंज की तरफ ना देख के मौके की तरफ देखते हैं टीचिंग में। लेकिन हाँ, ये एक चैलेंजिंग प्रोसेस हो सकती है, तो हमको इसको मानना ही पड़ेगा, ठीक है। तो ए सी डी एकमात्र सही उत्तर बन पाएगा फिर यहाँ, क्योंकि ऑप्शन के साथ भी जाना होता है ना हमेशा। अभी हम थोड़ी देर पहले भी बात कर रहे थे, चारों ऑप्शन सही थे पहले ऑप्शन में, पहले क्वेश्चन में, बट दो ही चूज करने हैं, तो जो बेस्ट होंगे वो चूज करेंगे। अब इन चारों में से दो हमें हल्के से हटाने वाले लग रहे हैं, लेकिन ये तो 100% गलत है बी ऑप्शन, तो हमें मजबूरी है सी को भी साथ लेके चलना पड़ेगा। चैलेंजिंग बन सकता है बट हम मानते नहीं है, PEDAGOGY का एक हैक है कि हम मानते नहीं है, हम चैलेंजिंग टीचर के प्रति नहीं देखते, चैलेंज बच्चे के प्रति देखते हैं कि उसके लिए कैसे ईजी बनेगा। आपको तो जितना काम मिले बढ़िया है, लेकिन कॉन्टेक्स्ट अलग है क्वेश्चन का, तो हमें सी को कंसिडर करना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर 27 देखिए, क्वेश्चन नंबर 27 देखिए क्या कहता है। क्वेश्चन नंबर 27 है, in order to introduce the topic birds, यानी पक्षी संप्रत्यय जो है, टॉपिक है पक्षियों पे, उसको इंट्रोड्यूस करने के लिए to the students of class 4, कक्षा 4 के बच्चों को, which one of the following would you prefer, यानी कक्षा 4 के विद्यार्थियों को विषय पक्षियों, विषय क्या है पक्षियों प्रस्तुत करने के उद्देश्य से आप निम्नलिखित में से किसको प्राथमिकता देंगे। पहला ऑप्शन है provide models of birds along with their names to your students for them to memorise, इसको रटना कहते हैं, रोट लर्निंग हो जाएगी और रटंत विद्या चलंत नहीं। बी ऑप्शन है ask students to write about birds in their own words, यानी अपने शब्दों में लिखने को कहेंगे पक्षियों के बारे में, भाई कह सकते हो, बड़े हो गए बच्चे थोड़े, लेकिन इससे बेटर ऑप्शन भी तो होगा कहीं। Use nature walk to identify local birds, their habits and habitats. सबसे ज्यादा एक्टिव कहाँ है बच्चा, सबसे ज्यादा उसके सेंसेस कहाँ इन्वॉल्व होंगे, सबसे ज्यादा वर्ल्ड में रियल लाइफ की नॉलेज कहाँ मिलेगी, यही मिलेगी। Show a video on birds, भाई ये भी अच्छा था, ये भी अच्छा था, लेकिन हमें पता है वीडियो देखने की बजाय, लिखने की बजाय हम उसको रियल लाइफ में नेचर वॉक करा दें जहां सच में बर्ड्स प्रेजेंट हैं एनवायरनमेंट में, उससे बेटर कोई और ऑप्शन नहीं होगा, सबसे ज्यादा एक्टिव बच्चा वही होगा। तो C option is the right answer.